हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी लोग टेक्नो राजू में आप लोगों मैंसे बहुत लोग इसे होंगे कि कहीं से भी वीडियो उठाते हैं और फेस्बुक पे अपलोड कर देते हैं बाद में इसी का प्रोलम का फेस करना पड़ता है आप लोग को अब वहां पर आ जाता है Facebook के तरब से Monetization Policy Issue जो कि आप लोगों सामना करना पड़ता है 1000 फोलोवर होने के बाद भी आप लोग का Monetization नहीं होता है तो आज मैं आप लोग बताने जा रहा हूं कि monetization policy issue एसे हटाया जाता है दोस्तों सबसे पहले आपको facebook page में आना है facebook page में आने के बाद आप profile में जाना है profile में जाने के बाद see dashboard अब यहाँ पर देख सकते हैं monetization का option आएगा यह रहा monetization का option और यहाँ पर आप जाईए in stream ads अब यहाँ पर आप देख सकते हैं see policy issue see policy issue आगिया है अब यहाँ पर मुझे click करना है यहाँ पर मैं request के लिए send कर चुका हूँ और आपका जो आएगा यहाँ पर एक select करने का option आएगा पर request review के लिए आपको send करना होगा request send करने के बाद कुछ इस type से आएगा अब यहीं पर रुखना नहीं है फिर आपको फिर back जाना है फिर यहाँ से आपको screenshot लेना है इसका यह page का screenshot लेना है फिर आपको back चले जाना है तो मैं back चले जाता हूँ यहाँ से मैं अपने Facebook page पर फिर से आगिया फिर मुझे यहां तीन डॉट पर click करना है फिर सबसे यहां पर last में जाना help and support में जाना help and support में जाने के बाद यहां पर आप देख सकते है report problem क्योंकि मेरे page में तो report है मेरे page में तो कुछ है भी नहीं तो यहां पर जाना है और यहां पर रिपोर्ट प्रोब्लम में चले जाना है रिपोर्ट प्रोब्लम में जाने के बाद इंक्लूड है रिपोर्ट इंक्लूड है रिपोर्ट में जाने के बाद आपका पेज में प्रोब्लम है यह भी प्रोफाइल में प्रोब्लम है यहां पे आप देख सकते हैं सारा option है यहां पे तो मेरा पेज में problem है पेज में आने के बाद यहां पे आपसे screenshot मागेगा जो पहले आप screenshot ले चुके हैं तो यहां मैं cut कर लेता हूं यहां से उठा लेता हूं यही था और description में क्या लिखना है description में आप लोगों बताता हूं क्या लिखना है तो सबसे पहले मैं not paid में जाता हूं क्यूंकि मैं not paid में यह सब note करके रखा हूं और यह मैं not अपने description में डाल दूँगा आप लोग कोपी करके आप भी कुछ इस तरह से फोलो कर सकते हैं तो चलिए यहां पर मेरा आगिया है यहां से मैं copy कर लेता हूं यहां से select all copy फिर से मुझे बेख जाना है फिर page में जाना है अब यहां पर आ करके paste कर देना है कुछ इस तरह से और इस में आपका page के लिए problem है यह फिर profile के लिए तो यहां से आप change कर लेना जहां पर facebook page लिखा हुआ है वहां पर आप profile कर देना simple सा इतना ही करना है आपको अब यहां पर upload कर देना है sorry upload यहां से send कर देना है यह मेरा send हो गया और एक बात मैं बता दे रहा हूं facebook पे आपको चार से पांच बार live आना होगा तब जाकर के facebook वाले आपको detect करें कहां यह original बंदे की यह profile है आई होप आज की वीडियो आप लोगो अच्छा लगा हो और समझ में आ गया हो अगर समझ में नहीं आया हो तो comment करके मुझे बताना मैं आप लोगो अच्छे से में बता दूंगा आई होप आज की वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत